हेलो बच्चों, this is me Pooja Verma, welcome to our class. बच्चों, हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter 5, women change the world. Womens ने कैसे वर्ल्ड को बदला, कैसे बदला भाई? लास्ट जो चैप्टर हम पढ़कर आए हैं, अगर उससे हम कंपैरिजन करें कि जहाँ पर वुमेंस को पढ़ने के लिए भी इतनी, अ, जो है अलाउ नहीं किया गया था, इतने ज़्यादा डिफरेंसेस थे as a boy as a girl बड़े होने में, उनकी परवरिश में देखें तो बहुत ज़्यादा हमें डिफरेंसेस देखने को मिले। तो उसके बाद मैं आपको कह रही हूँ कि भाई women change the world, तो हाउ, कैसे, तो उसके, अ, विद इन एग्जांपल मैं आपको बताने वाली हूँ। चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो ध्यान से सुनिए। स्टार्ट करते हैं हम। So recall previous chapter, last chapter आप याद कीजिए कि कैसे जो है, अ, जसप्रीत जैसी जो लेडीज़ है जिनको, अ, जिनके काम को वैल्यू नहीं की जा रही थी, है ना, साथ ही गर्ल्स को पढ़ने के लिए भी अलाउ नहीं किया गया था। तो उसके बाद में जब एफर्ट डाले गए, गवर्नमेंट के थ्रू भी काफ़ी एफर्ट्स डाले गए, ठीक है, आंगनबाड़ी सेंटर्स खोले गए, है ना, उनकी हेल्प के लिए, ठीक है, तो और अलग से स्कूल्स भी ओपन किए गए, तो इस तरीके से काफ़ी चेंजेस देखने को मिले, ठीक है। तो धीरे धीरे जब चेंजेस आए, so we will learn about how women struggle for equality, और वुमेन ने इक्वलिटी के लिए काफ़ी स्ट्रगल किया, ठीक है। तो एग्जाम्पल भी मैं आपको बताऊंगी आगे। This chapter will also briefly trace the different types of efforts made by the women's movement to challenge discrimination in more recent years. ये चैप्टर हमें बताएगा कि जो अलग-अलग टाइप के एफर्ट्स डाले हैं वुमेंस मूवमेंट जो चले हैं, ठीक है, तो उन्होंने किस तरीके से इतने सारे चेंजेस लाए जिससे कि वुमेंस की सिचुएशन, अ, वो काफ़ी चेंज हुई। तो कौन से हैं देखिए, पहले मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करूंगी, उनका आंसर्स आप देंगे, ठीक है। अ, मैं आपसे कुछ वर्ड्स आपको बोलूँगी तो आप उनकी पिक्चर जो है अपने माइंड में आपको इमेजिन करनी है ना। So who does what work, कौन कौन सा काम करता है, ठीक है। So draw images of the following. देखो मैंने गूगल करी ना ये पिक्चर्स, तो वहाँ पर भी अगर मैंने फार्मर गूगल किया तो मेल ही निकल कर आया है, फीमेल निकल कर नहीं आई है ना। सो गूगल भी जो है वो यहाँ पर, अ, स्टीरियोटाइप दिख रहा है ना यहाँ पर। सो देखिए, अ, फार्मर जो है, अगर मैं आपको बोलती हूँ कि भैया अपनी इमेजिनेशन में देखिए फार्मर आपको कौन दिखता है, तो आप बोलेंगे मेल, कुछ फीमेल भी बोलेंगे, बट मेल बोलने वालों की स्ट्रेंथ जो होगी वो कंपैरेटिव टू, अ, फीमेल ज़्यादा होगी, है ना। सो फार्मर जो है वो हमें दिखता है कौन, मेल, ठीक है। लेकिन हम बात करें फैक्ट्री वर्कर की तो मोस्टली जो आंसर आएंगे वो भी मेल के ही आएंगे, I think so, है ना। और नर्स, नर्स अगर हम बात करें तो नर्स जो है उससे फीमेल इमेजिनेशन जो है वो आपके सामने दिखती है ना। Then a scientist, scientist में कुछ बोलेंगे मेल, कुछ बोलेंगे फीमेल, है ना। Then a pilot, pilot में भी यही होगा, है ना। टीचर, टीचर में मोस्टली देखेंगे तो फीमेल ही इमेजिनेशन सामने आती है, अगर मैं सोचूं तो, आपकी मुझे पता नहीं। तो इस तरीके से जो है अगर हम इमेजिन भी करते हैं फार्मर, फैक्ट्री वर्कर, तो आ, मतलब एक फिक्स है, माइंड सेटअप है अपना कि फार्मर होगा तो भाई मेल ही होगा, फार्मर होगी क्यों नहीं होता है, फार्मर होगा ही होता है ना। तो इस तरीके से सेट होता है ना। So see what images your class drew by filling in the table below. Add up the number of male and female images separately for each occupation. जैसे टीचर के लिए, भाई टीचर के लिए जैसे फीमेल ही निकल कर आया है ना। फार्मर, फार्मर में कौन आया, मेल है ना। देन फैक्ट्री वर्कर की बात करें तो उसमें भी मेल जो है इमेजिनेशन वो आती है। नर्स, नर्स जो है मोस्टली फीमेल देखने को मिलती है ना, तो हम ऐसा सोचते हैं। साइंटिस्ट, साइंटिस्ट में चलो हम दोनों दे सकते हैं, है ना। और पायलट में, पायलट में भी मोस्टली मेल जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे तो मतलब कि पहले से इमेजिनेशन में होता है, या फिर आप पिक्चर भी ड्रॉ करेंगे तो वो वैसे ही ड्रॉ करेंगे जैसे कि हम देखते आए हैं ना, सुनते आए हैं। सो 83.6% of working women in India are engaged in agricultural work. Their work includes planting, weeding, harvesting and threshing. Yet when we think of a farmer, we only think of a man. देखो बच्चों कितना, कितने बड़ा आंकड़ा है ये, 83.6% जो है वो वुमेन्स फार्मिंग से रिलेटेड वर्क में लगी हुई है। फिर भी अगर हम नाम लेते हैं कि भाई फार्मर कौन, तो भाई फार्मर कौन होता है, है ना, किसान होता है, ये बोलते हैं, होती है नहीं बोलते हैं हम, ठीक है। सो कहने का मतलब यही है कि मतलब एक स्टीरियोटाइप सा बना हुआ है, है ना। So Rosie ma'am's class has 30 children. She did the same exercise in her class and here is the result. Yes, Rosie ma'am ने भी अपनी क्लास में ये प्रैक्टिकल किया, जैसा कि मैंने आप, अभी आपसे पूछा तो इन्होंने भी किया। भाई 30 स्टूडेंट्स थे उनकी क्लास में, तो टीचर बताने वाले, टीचर में मेल जो बताने वाले वो 5 थे और फीमेल बताने वाले थे 25। अगर टीचर के रूप में देखना चाहेंगे तो किसे देखना चाहेंगे, फीमेल को 25 बच्चों ने ऐसा बोला। देन फार्मर, फार्मर के उसमें देखना चाहेंगे तो भाई मेल कितने ने बताया, 30 ने बताया, 30 बच्चों ने, पूरों ने फार्मर जो है मेल ही बताया कि फार्मर तो क्या होता है, होता ही है, मेल होता है ना। So factory worker, factory worker बताने वाले मेल बताने वाले थे 25 और फीमेल बताने वाले थे 5, ठीक है। नर्स, नर्स की पिक्चर बनाने वाले भाई कोई भी नहीं था जिन्होंने मेल पिक्चर बनाई हो, सबने टोटल ने 30 ने बनाई है, फीमेल इमेज ही बनाई है, ठीक है। तो देन साइंटिस्ट, साइंटिस्ट में भाई मेल की इमेज बनाने वाले 25 थे और फीमेल के थे 5। आगे पायलट, पायलट में भाई 27 जो बच्चे थे उन्होंने बनाई मेल की इमेज और फीमेल की इमेज बनाई ओनली 3 स्टूडेंट्स, है ना। तो देखने को मिल रहा है ना आपको कि भाई एक मतलब स्टीरियोटाइप सा सेट है सबके माइंड में, तो ये देखने को मिलता है क्योंकि हम स्टार्ट से जो है यही सुनते आए हैं, देखते आए हैं। So favour opportunities and rigid expectations. A lot of the children in Rosie ma'am's class drew women as nurses and man as army officers. Yes, सबने जो है नर्सेज जो बताई वो क्या बताई कि भाई वुमन ही होती है, ठीक है, और आर्मी ऑफिसर्स जो हैं वो सारे मैन ही होते हैं, ठीक है, मोस्टली पायलट भी मेंस ही होते हैं, ऐसा बच्चों ने कहा। The reason they did this is because they feel that outside the home too women are good at only certain jobs. Yes, ऐसा उन्होंने क्यों बोला? क्योंकि उन्होंने सोचा कि जो वुमेंस है वो मोस्टली घर के काम में ही ठीक रहती है और बाहर भी कुछ सिलेक्टेड काम ही वो ठीक से कर पाती है और उनके अंदर जो है पेशेंस लेवल उनका अच्छा होता है, इस वजह से वो नर्स जो है वो नर्स की जॉब अच्छे से कर पाएंगी, है ना, टीचर की जॉब अच्छे से कर पाएंगी, क्योंकि बच्चों के साथ उनका बिहेवियर काफ़ी काम डाउन और काफ़ी पेशेंटफुल होता है, है ना। So for example many people believe that women make better nurses because they are more patient and gentle. This is linked to women's roles within the family. Similarly, it is believed that science requires a technical mind and girls and women are not capable of dealing with technical things. ये तो बहुत ही अलग था। कह रहे हैं कि भाई टेक्निकल माइंड जो होता है वो मेंस का ही होता है, तो जो साइंटिस्ट के लिए, पायलट के लिए, इनके लिए जो है गर्ल्स कैपेबल नहीं है। Is it possible? कतई नहीं है भैया, है ना। So because so many people believe in these stereotypes, many girls do not get the same support that boys to, uh, do to study and train to become doctors and engineers. तो क्या मानना है, मतलब कि स्टीरियोटाइप, जैसा कि मैं बता रही हूँ, बार बार वर्ड यूज़ कर रही हूँ, है ना, लकीर के फ़कीर जो है ना, तो वो सबका सेट होता है कि भाई गर्ल्स जो है वो एक मतलब कि सपोर्ट करने वाले काम ज़रूर कर सकती है, मेन लीड करने वाले काम नहीं कर सकती है। लाइक डॉक्टर, इंजीनियर, इनमें भी जो है मेंस होना ही ज़्यादा अच्छा होता है ना। In most families once girls finish school they are encouraged by their families to see marriage as their main aim in life. Yes, और मोस्टली फैमिलीज तो ऐसी होती है जहाँ पे स्कूलिंग ख़त्म होते ही ये सोच लिया जाता है भैया अब पढ़ाई हो गई है पूरी, ट्वेल्थ पास कर ली है, बन गए हो आप जो बनना था, और अब आपका मेन एम जो है वो क्या है, शादी करना और अपना घर संभालना। तो ये गर्ल्स के माइंड में सेट किया जाता है कई फैमिलीज़ में ना। सो then breaking stereotypes, तो अब इस स्टीरियोटाइप्स जो वर्ड बार बार यूज़ कर रही हूँ मैं, इसे तोड़ना बहुत ही ज़रूरी था, तो इसे तोड़ा और बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल सेट किया लक्ष्मी लाकरा ने। कौन है लक्ष्मी लाकरा? भैया लक्ष्मी लाकरा जो है एक बहुत ही पुअर फैमिली से बिलोंग करती हैं, ठीक है, और उन्होंने ऐसे सिचुएशन में रहते हुए अपने फादर की हेल्प की, मदर की हेल्प करी, ठीक है, और जॉब भी की, साथ ही पढ़ाई भी की, और फर्स्ट रेलवे के एग्ज़ाम में उन्होंने जो है क्रैक की एग्ज़ाम को और वो बनी इंजन ड्राइवर, ठीक है। So engine drivers are normally man, but 27 years old Lakshmi Lakra from a poor tribal family in Jharkhand has begun to change things. She is the first woman engine driver for Northern Railways. Yes, Northern Railways की अगर बात करें तो first woman इंजन ड्राइवर कौन रही? लक्ष्मी लाकरा। और कहाँ से बिलोंग करती है? झारखंड की ट्राइबल फैमिली से। ठीक है, बहुत बड़ी बात है ये ना। So her philosophy is simple. Yes, क्या फिलोसॉफी थी इनकी? As long as I am having fun without harming anyone, मैं जब तक किसी को नुकसान किए बगैर कोई काम कर रही हूँ, ठीक है, जब तक मुझे अच्छा लग रहा है, as long as I am doing well and helping my parents, और जब तक मैं अपने पेरेंट्स की हेल्प कर रही हूँ ना, so why should I not lead a life style of my choice. तो क्यों मैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग लाइफ जीवन नहीं जी सकती, क्यों भाई, मुझे राइट है पूरा, ठीक है। तो ये है लक्ष्मी लाकरा की फ़ोटो, आप देख सकते हैं, first engine driver in northern India. So then it is important to understand that we live in a society in which all children face pressures from the world around them. Yes, तो हम समझ सकते हैं कि जिस सोसाइटी में हम रहते हैं भाई, तो वहाँ पर बच्चों को या लड़कों को, लड़कियों को, दोनों को ही जो है बहुत सारा प्रेशर जो है वो फेस करना होता है। कैसे भाई, अगर लड़कियों की तो हमने बहुत बात कर ली, लेकिन लड़कों को क्या प्रेशर फेस करना पड़ता है? करना पड़ता है भाई, लड़का थोड़ा भी जो है अडल्ट होता है तो उसके ऊपर प्रेशर आ जाता है, भाई अब चाहिए क्या, नौकरी, है ना, क्योंकि आपको चाहिए छोकरी, मतलब आपकी आ, करनी है शादी, तो भैया आपके पास होनी चाहिए क्या, नौकरी। तो उनके ऊपर प्रेशर होता है कि जब तक नौकरी नहीं होगी, जब तक अच्छी सैलरी वाली नौकरी आपको नहीं मिलेगी, तब तक कोई आपकी शादी नहीं करेगा, है ना। तो इस तरीके से अलग अलग प्रेशर जो है सब पर आते हैं। साथ ही भाई वो तो अपनी फीलिंग भी एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। अभी टाइम काफ़ी चेंज हुआ है, लोगों की सोच काफ़ी ब्रॉड हुई है, तो चेंजेस आए हैं, लेकिन कई फैमिलीज़ हैं अभी भी जहाँ पर कि जैसे लड़के जो होते हैं, बॉयज़ जो होते हैं, उनको स्टार्टिंग से बोला जाता है you are a boy, you are like man, है ना, you are like a lion. तो इस तरीके से उनको बोला जाता है और ब, uh, बताया जाता है कि भाई आपको रोना जो है शोभा नहीं देता है ना। क्यों भाई, क्यों नहीं रो सकते? फीलिंग है, एक्सप्रेस करनी चाहिए भाई। अगर आपको अगर रोना आ रहा है तो रो लो, क्या प्रॉब्लम है, लेकिन नहीं, आप लड़के हो, नहीं रो सकते। तो इस तरह के जो प्रेशर होता है ना, बॉयज़ पर भी होते हैं स्टार्ट से। तो अलग अलग चीज़ें आ रही हैं सामने। So boys are pressurise to think about getting a job that will pay a good salary. They are also teased and bullied if they do not behave like other boys. Yes, और अगर वो दूसरे बॉयज़ की तरह से जैसे रॉब से बोलना, रॉब से चलना, अगर वो ऐसा नहीं कर रहे तो उनको बुली किया जाता है, भाई आप लड़के हो, है ना, इस तरीके से बोल के। So You may remember that in your class 6 book you read about how boys at an early age are encouraged not to cry in front of others. Yes, last class में अगर आपको याद हो तो आपको बताया था कि स्टोरी थी जिसमें जो है बच्चों को लड़कों को, है ना, किसी के सामने रोने से रोका जाता है कि भाई नहीं रोना है, तो भाई ये सब चीज़ें होती हैं उनके साथ भी। सो एक स्टोरी आ रही है यहाँ पर, जेवियर की स्टोरी आ रही है। क्या है स्टोरी देखिए। Xavier was happy with the result of in his class 10th board exams. Through, uh, through his marks in science and maths were not high, he had done well in his favorite subjects like history and languages. When his parents saw his report card, however, they did not look pleased at all. Yes, Xavier जो है उसका टेंथ का रिजल्ट आया है भाई, तो उसके साइंस और मैथ्स में एवरेज मार्क्स है, लेकिन हिस्ट्री और लैंग्वेजेस में उसके काफ़ी अच्छे मार्क्स है। जब पेरेंट्स ने रिपोर्ट कार्ड देखी तो भाई वो खुश नहीं हुए। क्यों भाई, साइंस और मैथ जो है वो इतना मेन सब्जेक्ट है, उसमें क्यों नहीं आए मार्क्स, लैंग्वेजेस में आए हैं, हिस्ट्री में आए हैं, तो वो तो इंपॉर्टेंट है ही नहीं। तो ठीक है, तो बेचारे का इंटरेस्ट है भाई उसके अंदर। सो, क्या स्टोरी है देखिए। माय गुडनेस जेवियर, पेरेंट्स क्या कह रहे हैं, you have managed only 65% in maths, your marks in physics are low too. I know mama, but it's okay because I don't want to take math, math और science, I want to study history. Yes, बेचारा बच्चा कह रहा है कि भाई मुझे पढ़ना ही नहीं है मैथ और साइंस, मुझे क्या पढ़ना है, हिस्ट्री पढ़ना है, उसमें अच्छे मार्क्स आए ना। लेकिन मम्मा, मम्मा तो भाई नाराज़ है, भाई मैथ्स में चाहिए थे marks. Why do you want to take history, think about your future, you have to get a good job, history will not help, it has no scope. क्या कह रहे हैं भाई, हिस्ट्री में क्या कर लोगे तुम, तुम्हें चाहिए एक अच्छी जॉब, तो हिस्ट्री आपकी कोई हेल्प नहीं करेगी, ऐसी उसकी मम्मा कह रही है। So but, but I don't like math और साइंस, बेचारे को पसंद ही नहीं है मैथ और साइंस, लेकिन उसमें मार्क्स लाने ज़रूरी है। Be sensible son, take math and you can study computer side by side, the job market for computer is very good. सबके साथ होता है, होता होगा मोस्टली आपके साथ भी कि भाई आ, क्या करो, मैथ्स लो आप, साइड में कंप्यूटर की क्लासेस भी लो ताकि आपको जॉब इजीली मिल जाए, है ना। तो ये क्या है कि स्टीरियोटाइप ही बना हुआ है, लेकिन काफ़ी हद तक क्रैक भी हुआ है, काफ़ी ब्रॉड जो है पेरेंट्स की थिंकिंग हुई है। तो इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बच्चे आजकल जो है अपना सब्जेक्ट अपना फील्ड खुद चुनते हैं, ठीक है, और पेरेंट्स उसमें सपोर्ट भी करते हैं ना, तो काफ़ी चेंजेस आए हैं। सो लर्निंग फॉर चेंज, तो ये जो चेंजेस जो आए हैं तो वो देखते हैं हम क्या है। Going to school is an extremely important part of your life, है कि नहीं। स्कूल जाना सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है हमारी लाइफ का, सबको पसंद होता है स्कूल जाना। Today it is difficult for us to imagine that should and learning could be seen as out of bounds और not appropriate for some children. Yes, आज अगर हम देखते हैं बच्चों को स्कूल जाते हुए, इतने सारे एडमिशन्स स्कूल्स में होते हैं, इतने बच्चे स्कूल से बाहर निकलते हैं, अंदर जाते हैं, तो हमें लगता है कि यार स्कूल में एडमिशन होना तो क्या है, नॉर्मली तो है। लेकिन नहीं, अगर हम पुराने टाइम की बात करें, एटीज़ की बात करें हम, तो उस टाइम पे जो था बच्चों को या फिर बच्चियों का एडमिशन करवाना बहुत बड़ी बात होती थी स्कूल्स में ना। So but in the past the skill of reading and writing was known to only a few. Yes, पढ़ना लिखना भी बहुत कम लोग जानते थे।
So, most children learned the work their families or elders did. For girls, the situation was worse. In communities that taught sons to read and write, daughters were not allowed to learn the alphabet. Yes, अगर बात करें हम गर्ल्स की तो सिचुएशन बहुत ही ख़राब थी, उनको पढ़ने लिखने का परमिशन नहीं थी और साथ ही सिर्फ जो सन्स होते थे, बेटे होते थे, उनको पढ़ने लिखने के लिए अलाउ किया जाता था, डॉटर्स को अलाउ नहीं किया जाता था कि वो पढ़ना लिखना भी सीखे, है ना। So even in families where skills like pottery, weaving and craft were taught, uh, the contribution of daughters and women was only seen as supportive. साथ ही भैया जो वीविंग, पॉटरिंग जैसे काम थे उसमें भी गर्ल्स को मेन लीड पे नहीं रखा जाता था, उनको सिर्फ एज अ सपोर्टर रखा जाता था कि भाई जैसे कोई, अ, बर्तन बनाने का काम हो रहा है, मिट्टी के बर्तन, तो सिर्फ मिट्टी लाने का काम वो करेंगी, है ना, चाक चलाने का काम वो नहीं करेगी, मेन लीड पर उनको नहीं रखा जाता था। क्या, क्यों, अ, क्या सोच थी कि भाई जो लड़कियाँ होती है वो सिर्फ एक है, एज अ हेल्पर काम कर सकती है, मेन काम वो नहीं कर सकती, तो ये सोच उस टाइम पर थी। So for example in the pottery trade women collected the mud and prepared the earth for the pots, but since they did not operate the wheel they were not seen as potters. ठीक है, then so in the nineteen century की अगर बात करें तो कुछ, अ, जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटीज़ आई जिन्होंने काफ़ी चेंजेस अपनी थॉट से काफ़ी लोगों की सोच बदली। So many new ideas about education and learning emerged. School became more common and communities that had never learned reading and writing started sending their children to school. Yes, काफ़ी जो है कॉमन होने लगा अब स्कूल्स में एडमिशन कराना, काफ़ी बच्चे स्कूल जाने लगे, पढ़ना लिखना सीखने लगे। Then but there was a lot of opposition to educating girls even then. Yes, लेकिन काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी थी। So yet many women and man made efforts to open schools for girls. Women struggle to learn to read and write. Yes, womens को अभी भी स्ट्रगल करना पड़ रहा था पढ़ने और लिखना सीखने के लिए। फॉर एग्जाम्पल बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटीज़ हमारे सामने आ रही हैं, कौन है? रमाबाई, राज सुंदरी देवी एंड रुकैया सखावत हुसैन। ये तीनों जो मैंने एग्जाम्पल आपको बताया है, इनकी बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी मैं आपको बताने वाली हूँ। ये वो रही हैं जिन्होंने पढ़ना लिखना सीखने के लिए इतना स्ट्रगल किया कि मतलब, अ, आगे देखिए आप कि क्या थी इनकी स्टोरी। पहले हम रमाबाई की बात करते हैं कि इन्होंने दूसरों के लिए भी बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल सेट किया ना, खुद पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। कौन थी रमाबाई? देखिए Ramabai 1858 to 1922 shown above with her daughter champion the cause of women's education. Yes, women's education के लिए बहुत लड़ी है ये, अपनी डॉटर के साथ में इस फोटो में दिख रही है रमाबाई।
तो रमाबाई जो है she never went to school but learn to read and write from her parents. कभी स्कूल नहीं गई वो, लेकिन पढ़ने लिखने की इनके अंदर क्या थी, एक जुनून था, तो उन्होंने पढ़ना लिखना सीखा। किन से सीखा? अपने पेरेंट्स से सीखा। So she was given the title Pandita. Yes, और उनको टाइटल दिया गया पंडिता। क्यों दिया गया वहाँ? Because she could read and write Sanskrit. क्यों? क्योंकि वो संस्कृत पढ़ और लिख सकती थी। Remarkable achievements as women then were not allowed such knowledge. Yes, then she went on to set up a mission in Kheda Gaon near Pune in 1898 where widow Widows and poor women were encouraged not only to become literate but to be independent. Yes, उन्होंने एक मिशन जो है वो खेड़ा गांव के पास में पुणे में 1898 में चलाया, जहां पर विडो और जो पुअर वुमेन्स होती थी उनको न सिर्फ लिखना पढ़ना सिखाया बल्कि इंडिपेंडेंटली कैसे जीना है, कैसे सर्वाइव करना है, ये भी उनको सिखाया। So they were taught a variety of skills from carpentry to running a printing press, skill that are not usually taught to girls even today. साथ ही उन्होंने कैसी चीज़ें, कैसी स्किल्स सिखाई, प्रिंटिंग करना, ठीक है, प्रिंटिंग मशीन चलाना, इस तरह की चीज़ें भी उन्होंने सिखाई जो नॉर्मली यूजुअली कॉमनली नहीं सिखाई जाती आज कहीं भी, है ना। तो इस तरह की स्किल्स भी डेवलप करी, साथ ही पढ़ना लिखना भी सिखाया, साथ ही खुद पर निर्भर होकर कैसे जीना है ये भी उन्होंने वुमेंस को सिखाया। तो काफ़ी कुछ उन्होंने किया। The printing press can be seen in the picture on the top left corner. Ramabai's mission is still active today. So next example आता है राज सुंदरी देवी। यस, ये भी बहुत ग्रेट पर्सनालिटी रही है। कौन है राज सुंदरी देवी? देखिए, Raj Sundari Devi who was born in West Bengal some 200 years ago. Yes, उनका जन्म कहाँ हुआ था? वेस्ट बंगाल में हुआ था, लगभग 200 साल पहले। At the age of 60 she wrote her autobiography in Bangla. Yes, 60 की एज में इन्होंने अपनी जो है ऑटोबायोग्राफी लिखी बांग्ला में। Her book title Amar Jibon is the first non autobiography written by an Indian woman. Yes, ये पहली जो है भारतीय महिला थी जिन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी जिसका नाम था अमर जीबॉन ना, अमर जीबॉन है। Then Raj Sundari Devi was a housewife from a rich landlord's family. Raj Sundari Devi जो थी वो एक काफ़ी अमीर जो है फैमिली में एक क्या थी, लेडी थी, वर्किंग लेडी थी, हाउस वर्क लेडी थी, जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, लेकिन उनके अंदर एक जुनून था पढ़ने लिखने का, ठीक है। तो उन्होंने सीखा, कैसे सीखा देखिए। At the time, it was believed that if a woman learned to read and write, she would bring bad luck to her husband and become a widow.
उस टाइम पे क्या सोचती लोगों की कि अगर वुमन जो है पढ़ेगी लिखेगी तो वो अपने हस्बैंड के लिए बैड लक लाएगी, ठीक है, वो अच्छा नहीं होगा ना, उसका हस्बैंड मर जाएगा। तो इस तरह की लोगों की सोच थी। तो ऐसी सोच में जो है छिप कर लोगों से लड़ कर पढ़ना बहुत ही बड़ी बात है। Despite this she taught herself how to read and write in secret well after her marriage. और इन सब के बाद भी उसने खुद को जो है पढ़ाया, खुद से वो पढ़ी, सबसे छुप के सीक्रेटली पढ़ी, लिखना सीखा उन्होंने। She was only 14 years old at that time. Yes, उस टाइम पे वो सिर्फ 14 इयर्स की थी जब उनकी, अ, शादी हो गई थी और वो पढ़ना चाहती थी। In those days women were not educated. She began to resent her own thoughts. She had a dream. Yes, उस टाइम पे, अ, वुमेन्स जो थी पढ़ी लिखी नहीं होती थी, लेकिन जब वो पढ़ना सो, अ, चाह रही थी तब उनके माइंड में काफ़ी ख्याल आने लगे कि भाई, अ, ऐसा हो जाए, अगर सच में ऐसा हो गया, मैं अपने हस्बैंड के लिए बैड लक लेकर आऊँगी, पढ़ूँगी तो, तो फिर वो सोचने लगी मैं कैसा सो-, ऐसा कैसे सोच सकती हूँ ना। तो खुद को कई बार होता है ना कि हम गलत सोचने लग जाते हैं, फिर खुद को खुद ही कोसते हैं कि यार मैं ऐसा कैसे सोच सकती हूँ ना। तो वैसे उनके साथ होने लगा। फिर उनको एक सपना आया। She had a dream. She was reading the manuscript of Chaitanya Bhagavat, the life of a saint. Uh, later in the day, as she sat cooking in the kitchen, she heard her husband say to my elder son. Yes, उनको सपना आया कि वो क्या पढ़ रही हैं, चैतन्य भागवत जो है उनकी मैन्युस्क्रिप्ट पढ़ रही हैं, उनको सपने में ये दिखा। अगले ही दिन जो है उन, उन्होंने खाना पका रही थी उन किचन में, तो उन्होंने क्या सुना कि उनके हस्बैंड जो है उनके बेटे से कुछ कह रहे थे। क्या कह रहे थे? See Bipin, I have left my Chaitanya Bhagavat here. Yes, मैं अपनी चैतन्य भागवत यहाँ रख रहा हूँ। उनका हस्बैंड जो है वो पढ़ते होंगे उसको। So when I ask for it bring it in, he left the book there and went away. Yes, मैं जब बोलूँ तो तुम ये बुक लेकर आ जाना, है ना, हस्बैंड ने अपने बेटे को बोला। Then, uh, वो जो है बुक को वहाँ पर छोड़कर चले गए। Then when the book had been taken inside, I secretly took out a page and hid it carefully. और जब बुक वहाँ रखी हुई थी तो मैंने उसमें से एक पेज निकाल लिया और उसको सीक्रेटली जो है वो छुपा के रख दिया। So it was a job hiding it for nobody must find it in my hands. और ये बहुत बड़ी जॉब थी मेरे लिए, बहुत बड़ा काम था कि उसको सब लोगों की नज़र से छिपा के रखना, क्योंकि अगर कोई देख लेता तो शामत आ जाती फिर। So my eldest son was practising his alphabets at the time I hid one of them as well. Yes, और मेरा जो बेटा था वो उस टाइम पे अल्फ़ाबेट सीखने की प्रैक्टिस कर रहा था, मैंने उसमें से भी एक पेज छिपा कर रख लिया। तो देखो कितना स्ट्रगल कर रही हैं पढ़ने के लिए ना। So at times I went over that, trying to match letters from that page with the letters that I remembered. Yes, और जो बच्चा अल्फ़ाबेट सीख रहा था उससे अल्फ़ाबेट सीखना और जो चैतन्य भागवत की, अ, जो पेज लेकर आई थी उन अल्फ़ाबेट्स को फिर मैच उन्होंने करना सीखा कि जो अल्फ़ाबेट यहाँ सीख रहे हैं उन वो भी वहीं पर रहेंगे। तो इस तरीके से उन्होंने रीड करना सीखा एक एक अल्फ़ाबेट को मिला के। So With tremendous care and effort and over a long period of time I learned how to read. और इतने कठिन भरसक प्रयास के बाद में मैंने पढ़ना और लिखना सीख लिया ना। सो पढ़ना उन्होंने सीख लिया। Then after learning the alphabet Rajsundari Devi was able to read the Chaitanya Bhagavat. और अल्फ़ाबेट पढ़ने के बाद में राजसुंदरी जो थी वो चैतन्य भागवत को पढ़ने में सक्सेस रही, ठीक है, उसे पढ़ सकी। Through her own writing she also gave the world an opportunity to read about women's lives in those days. Yes, और उन्होंने खुद ने जो है अब लिखी कि किस तरीके से जो है आ, महिला शिक्षा पर उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा जिससे कि दूसरी वुमेंस जो है वो इंस्पायर हो और पढ़ने के लिए आगे आए। तो इस तरीके से उन्होंने पूरे वर्ल्ड के लिए एक अपॉर्चुनिटी रखी कि जो वुमेंस है वो चाहे तो कुछ भी कर सकती है। मतलब ये इस एग्जाम्पल से आपको पता चल रहा होगा कि भाई वुमेंस चाहे तो कुछ भी कर सकती है, वुमेंस नहीं कोई भी चाहे तो अगर ठान ले तो वो कुछ भी कर सकता है ना। तो इस तरीके से और भी एग्जाम्पल्स मैं आपको बताने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो रुकैया सखावत हुसैन का एक एग्जांपल है जो मैं आपको बताने वाली हूँ नेक्स्ट में। तो इस तरीके से टोटली क्या बताना चाह रहे हैं आपको कि भाई वुमेंस जो है वो किस तरीके से आ, पूरी दुनिया को उन्होंने बदला है। जो टाइटल है हमारे चैप्टर का उसे हम क्या कर रहे हैं, फुलफिल कर रहे हैं, ठीक है। तो इतना आप अच्छे से देखिए, समझिए। Thank you so much.